आज हम मांस के टुकड़े की जांच के बारे में बात करेंगे कि ये टेस्ट क्या है, ये टेस्ट क्यों कराया जाता है एवं इस टेस्ट के कितने प्रकार होते हैं। इन्हीं सभी चीज़ों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रकाश शाक्य और आप देख रहे हैं Dr. smart health care. मांस के टुकड़े की जांच को बायोप्सी टेस्ट बोलते हैं। ये बायोप्सी टेस्ट यदि आपके शरीर में कहीं पर गठान है, ब्रेस्ट में कोई गठान हो रही है या फिर गर्दन में कोई गठान है या आपके शरीर में lymph nodes बढ़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं lymph nodes, या शरीर की जो त्वचा होती है त्वचा में किसी प्रकार का बदलाव आ रहा है ना, तो डॉक्टर आपके लिए बायोप्सी टेस्ट के लिए बोल सकते हैं। ये जो बायोप्सी टेस्ट होता है इसलिए कराया जाता है कि आपके शरीर में जो गांठ हो रही है उससे पता चल जाता है कि कहीं ये आपके शरीर में जो गांठ है वह कैंसर का रूप तो ग्रहण नहीं कर रही है। ये बायोप्सी टेस्ट जो आपकी जो गांठें होती हैं एक निडल के द्वारा वो मांस के टुकड़े को निकाला जाता है और वह लैब में भेज दिया जाता है, उससे कंफर्म हो जाता है कि आपको कैंसर है कि नहीं है। चलिए बायोप्सी टेस्ट के प्रकार के बारे में बात कर लेते हैं कि बायोप्सी टेस्ट कितने प्रकार के किए जाते हैं। bone marrow biopsy, इसमें ये पता चल जाता है कि आपको blood cancer है कि नहीं है। endoscopy biopsy, इसमें ये पता चलता है कि लीवर से संबंधित कोई कैंसर तो नहीं है, पेट से संबंधित कोई कैंसर तो नहीं है, या लंग से संबंधित कोई कैंसर तो नहीं है। जो शरीर के अंदर कैंसर होते हैं उन्हें पता लगाने के लिए endoscopy biopsy की जाती है। needle biopsy, इसे ये needle biopsy अगर आपको बाहर कहीं lymph nodes हो रहे हैं, गठान हो रही है, उनमें पता चल जाता है, उसे निकाल कर आपके मांस के टुकड़ों को निकालते हैं, उससे पता चल जाता है कैंसर है कि नहीं है। skin biopsy, इसमें स्किन के टुकड़े को जहाँ पर skin Mein badlav आ रहा है या किसी प्रकार की जो स्किन प्रॉब्लम हो रही है वो ठीक नहीं हो रही, तो उसके जो ऊपर की परत होती है उसको निकाल कर, स्किन को निकाल कर लैब में भेजा जाता है, उसमें पता चल जाता है कि आपको skin cancer है कि नहीं है। surgical biopsy, जो operation के बाद में जो मांस निकालते हैं, जो operation के बाद में जिस चीज़ का operation किया गया है उसके टुकड़े को लेके ये लैब में भेजा जाता है, इसमें पता चल जाता है कि ये कैंसर है कि नहीं है। छठे नंबर पर है bone biopsy और सातवें नंबर पर liquid biopsy होती है। तो इस तरह से ये सात प्रकार की जो बायोप्सी होती है इनसे पता चल जाता है कि कैंसर है कि नहीं। यदि आपके शरीर में किसी प्रकार की गठान है, आप lymph nodes से या फिर स्किन में किसी प्रकार का बदलाव आ रहा है या आपको लग रहा है कि मुझे अंदर कोई प्रॉब्लम हो रही है धीरे धीरे, तो आपको बेझिझक होकर डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए और उसे बायोप्सी के लिए बोलना चाहिए, ये कंफर्म किया जाए तो उससे आप बच सकते हैं। क्योंकि जो कैंसर होता है अगर थर्ड स्टेज पे पहुंच जाती है तो ये बहुत ज़्यादा दुखदाई हो जाती है और पेशेंट का बचना ये मतलब बहुत कम चांसेस हो जाते हैं। इसलिए आपको समय पर जागरूक रहना चाहिए और सभी लोगों को इस बारे में बताना चाहिए। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इस बायोप्सी टेस्ट के बारे में, कैंसर की जो टेस्ट होता है उसके बारे में लोगों को जानकारी मिल सके। आपका दिन मंगलमय हो, आप सदा खुश रहें, सदा स्वस्थ रहें। यदि आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे पेज को लाइक कर लीजिए और यदि आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हेल्थ से संबंधित वीडियो सबसे पहले आपको मिल सकें। Thank you very much.